आज के इस वीडियो में हम shareefa या फिर सीताफल के बारे में बात करेंगे और इसमें इतने सारे गुण हैं कि अगर ये कहीं भी आपको मिल जाए तो आपको इसे खाने का मौका कतई नहीं छोड़ना चाहिए। सीताफल को इंग्लिश में Custured Apple कहते हैं। इसके इस्तेमाल से हमें iron, calcium, manganese, magnesium, potassium और फास्फोरस इत्यादि तत्व मिलते हैं। इसके अंदर मौजूद पोटेशियम और मैग्नीशियम हृदय के लिए बहुत ही अच्छा होता है। मैग्नीशियम शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता। इसके अंदर इतना fiber पाया जाता है कि ब्लड प्रेशर सदैव अच्छा रहता है। इससे कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है। इसमें विटामिन और आयरन खून की कमी को दूर करके हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। सीताफल के खाने से कब्ज की समस्या नहीं होती है। इसमें पर्याप्त मात्रा में कॉपर तथा fiber होते हैं जो कब्ज की समस्या को जड़ से खत्म कर देते हैं। गर्भवती महिला के लिए shareefa बहुत ही लाभदायक होता है। इससे कमजोरी नहीं आती, उल्टी व जी घबराना ठीक हो जाता है और शिशु के जन्म के बाद मां के दूध में भी वृद्धि होती है। यदि आप कमजोर हैं या आपको वजन बढ़ाना है तो भी सीताफल का भरपूर प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर प्राकृतिक शक्कर अच्छी मात्रा में होती है जो बिना किसी नुकसान के वजन बढ़ाकर आकर्षक व्यक्तित्व दे सकती है। सीताफल के पेड़ की छाल में पाए जाने वाले टैनिन के कारण दांतों और मसूड़ों को बहुत लाभ मिलता है। यह मुंह की बदबू भी मिटाता है। सीताफल में पाए जाने वाले विटामिन ए, विटामिन सी तथा राइबोफ्लेविन के कारण यह आंखों के लिए बहुत फायदेमंद होता है। जिन लोगों का काम ज़्यादा मोबाइल या लैपटॉप में होता है उनको इसका नियमित सेवन करना चाहिए। कच्चे सीताफल को खाने से दस्त व पेचिश में भी आराम मिलता है। तो आपने देखा कि एक सीताफल में कितने सारे गुण हैं, इसीलिए जैसे ही मौका मिले इसका सेवन जरूर करना चाहिए।